सुप्रभात, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। jassi tech में आप सबका हार्दिक स्वागत है। 18 अक्टूबर 2024, 18 अक्टूबर 2024, शुक्र है, शुक्रवार है। Thank God it's a Friday. और फ्राइडे को दोस्तों क्या होता है? फ्राइडे को होती है sensex की एक्सपायरी। दोस्तों sensex की एक्सपायरी पर तो चर्चा होगी ही होगी, Nifty, bank Nifty, fin Nifty और midcap nifty पर भी करेंगे चर्चा। लेकिन सबसे पहले तो हम चर्चा करेंगे रिजल्ट्स पर। कल एक्सिस बैंक के नतीजे आए, साथ में infosys के भी आए नतीजे, विप्रो के भी नतीजे थे। अगर मैं नतीजों की बात करूं तो मुझे infosys के नतीजे ठीक-ठाक लगे, एक्सिस बैंक के उम्मीद से थोड़े बेहतर लगे, उम्मीद से बेहतर मतलब ठीक-ठाक नतीजे हैं एक्सिस बैंक के और infosys के। अगर infosys की बात करें तो कल infosys अकेला झंडा बुलंद कर रहा था पूरी मार्केट में, मार्केट गिर रही थी और infosys ऊपर की ओर जा रहा था। तो कहीं ना कहीं मार्केट में आइडिया था कि इसके ठीक-ठाक नतीजे आने वाले हैं। लेकिन दोस्तों ये याद रखिएगा कि जब भी ऐसा होता है, खास करके बड़े स्टॉक्स में, infosys जैसे बड़े स्टॉक्स में, तो अगर नतीजे अच्छे आते हैं तो उसके बाद कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग का भी सिनेरियो बनता हुआ दिख जाता है। तो कहीं ये मत सोचिएगा कि अब आज फॉलो अप बाइंग आएगी या नहीं आएगी, वो तो खैर समय ही बताएगा। लेकिन कहीं कोई इस उम्मीद में कि यहाँ से फॉलो अप बाइंग आएगी और बहुत तेज अपसाइड का मूव होगा, उसको देख सोच के ची-, चीज को कार्य कीजिएगा। और infosys के बेसिस पे अगर इंडेक्स में काम करें, बिकॉज हमारा बेसिक है इंडेक्स, तो अगर इंडेक्स में काम कर रहे हैं तो थोड़ा देख सोच के ही चलिएगा। अब दोस्तों कल अगर आप देखेंगे तो कल F I I seven thousand four hundred twenty one crore के नेट सेल में बैठे हैं, 7,421 करोड़ के कैश में नेट सेल में बैठे हैं आपके प्यारे विदेशी संस्थागत निवेशक। घरेलू संस्थागत निवेशक, that is the D I Is, domestic institutional investors, 4,979 crore, लगभग लगभग 4,980 करोड़ के नेट बाय में बैठे हैं। एफ आई आई सेल और D I I net buy. दोस्तों कल आप लोगों ने देखा कि बड़ी अच्छी खासी गिरावट लोगों को देखने को मिली। तो क्या कारण रहा, क्या कारण रहा वो तो चलो इस वो तो आपको मालूम है भाई स्टॉक्स में क्या सिचुएशंस, कहाँ कहाँ क्या क्या हो रहा था। लेकिन अगर हम एफ आई आईज का फ्यूचर्स का डेटा देखें, एफ आई आईज कल फ्यूचर्स में करके क्या गए हैं, क्योंकि मैं फ्यूचर्स के डेटा पे बहुत ज़्यादा, आ, तवज्जो देता हूं और इम्पोर्टेंस देनी भी चाहिए, तो यहां पर कुछ बदलाव आपको यहां पर आते हुए दिखेंगे। जब हम इंडेक्स फ्यूचर्स की बात करते हैं तो FINNIFTY फ्यूचर में बाय करके गए हैं आपके प्यारे संस्थागत विदेशी संस्थागत निवेशक।
BankNifty में न्यूट्रल गए हैं जी ये। BankNifty में बायस नेगेटिव है लेकिन न्यूट्रल हैं। अब आप कहेंगे साहब न्यूट्रल कैसे? इन्होंने 966.5 करोड़ का, 966.50 करोड़ का बाय किया है BankNifty का फ्यूचर और उसके खिलाफ एक हज़ार इक्यानवे करोड़, 1091 करोड़ का सेल किया है। midcapnifty फ्यूचर्स में ये बाय करके गए हैं साहब। midcapnifty फ्यूचर्स भी बाय, BankNifty में न्यूट्रल। और अब बात करेंगे आप निफ्टी फ्यूचर्स की। निफ्टी फ्यूचर्स में इन्होंने 1650 करोड़, 52 करोड़ का बाय किया है और उसके खिलाफ 1669 करोड़ का सेल किया है। तो यानी कि यहां पर भी मैं एक न्यूट्रल फिगर ही कहूंगा तो ज्यादा बेहतर रहेगा। अब दोस्तों हमको बात करनी है bank Nifty, Nifty, midcap Nifty की, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि 20 तारीख को यानी कि Sunday को, Sunday को 10 बजे से लेकर लगभग लगभग बारह सवा बारह बजे तक का 2 से 2.5 घंटे का हमारा सेशन होने वाला है। Zoom एप्लीकेशन पर वो सेशन होगा और इसका टॉपिक क्या रहेगा? Option selling. बहुत लोग कहते हैं सर option selling समझ में नहीं आता, option selling में पैसे बहुत लगते हैं। तो भाई ठीक है, लगते होंगे, लेकिन उसको कैसे हम लोग हेज करते हैं, किस तरह से हम लोग उसको कम पैसों में option selling कर सकते हैं, वो सब अगर समझना है। वैसे तो इसका प्राइस कुछ और था, लेकिन किन्हीं दोस्तों के कारण, कुछ दोस्तों के कारण इसका प्राइस सिर्फ Sunday Sunday के लिए 499 रुपीज़ रखा गया है, 499 रुपये रखा गया है। जिसको भी इसमें पार्टिसिपेट करना हो वो मेरे को व्हाट्सएप मैसेज कर सकता है, हमारी टीम को व्हाट्सएप मैसेज कर सकता है और वो लिंक आपको पेमेंट का दे देंगे। नंबर आप लोगों को मालूम है, डिस्क्रिप्शन ऑफ द वीडियो में और पिन मैसेज ऑफ द वीडियो में दिया ही गया है, लेकिन फिर भी whatsapp नंबर बता देता हूँ, 7834876736। चलिए खैर अब बात कर लेते हैं कि निफ्टी मिड सिलेक्ट की क्या सिचुएशन है। ये याद रखिएगा, चाहे निफ्टी मिड सिलेक्ट है, चाहे वो BankNifty है, चाहे वो FINNIFTY है, चाहे निफ्टी है, चाहे sensex है, ये जितने भी इंडाइसेस हैं सभी के सभी 9 डेमा के नीचे, 20 डेमा के नीचे, 50 डेमा के भी नीचे ही अब क्लोज होते हुए कल आपको दिखाई दिए हैं। बारह नौ सौ बानवे, ट्वेल्व नाइन नाइन्टी टू पर कल क्लोजिंग हुई है निफ्टी मिड कैप की। अब अगर निफ्टी मिड कैप की बात करेंगे तो निफ्टी मिड कैप हमको कहां से बनता है बाय और कहां से बनता है सेल। 13,032, जब तक हम 13,032 के ऊपर ना जाएं बाइंग के बारे में नहीं सोच रहे हैं। Thirteen thousand, thirteen thousand, thirteen thousand thirty, thirty two के ऊपर ही बाइक के बारे में सोचेंगे। नेक्स्ट लेवल आएगा 13,064 का, 13,064 का, उसके बाद लेवल आ सकता है 13,098, 13,098, and if you breach 13,098, 99, अगर तेरह एक सौ को पार कर लिया तो तेरह एक सौ अट्ठारह उन्नीस तक जा सकते हैं, thirteen one hundred eighteen, one hundred nineteen तक अपसाइड में जा सकते हैं। On the down side my dear friends, कल बारह नौ सौ बानवे पे क्लोजिंग है, बारह नौ सौ छिहत्तर, ट्वेल्व नाइन सेवेंटी सिक्स का लो है, लो कट गया। अगर आज ट्वेल्व नाइन सेवेंटी सिक्स का लो कटा तो बारह नौ सौ चौवन, ट्वेल्व नाइन फिफ्टी फोर ट्वेल्व नाइन फिफ्टी फोर के बाद ट्वेल्व नाइन थर्टी का लेवल, बारह नौ सौ तीस का लेवल और उसके नीचे बारह नौ सौ से बारह नौ सौ आठ का एक लेवल आता हुआ हमको दिखाई दे सकता है। इससे पहले कि मैं FINNIFTY पर बात करूं, ये याद रखिएगा कि आज कुछ नतीजे भी आने हैं। किस किस के नतीजे आने हैं? जियो फाइनेंशियल सर्विसेज के आज नतीजे आने हैं, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स के नतीजे आने हैं, ICICI Lombard general insurance company के भी नतीजे आने हैं। अब बात करेंगे FINNIFTY पर। FINNIFTY की जब हम बात करते हैं, तेईस पाँच सौ तिरासी, twenty three five eighty three पर कल क्लोजिंग हुई है। जब तक हम तेईस छह सौ पचास, छह सौ चौवन के ऊपर चलना स्टार्ट ना हो, twenty three six fifty, six fifty four के ऊपर चलना स्टार्ट नहीं होंगे, बाय साइड के बारे में नहीं सोचेंगे। उसके बाद लेवल आएगा तेईस सात सौ बीस, सात सौ इक्कीस का, twenty three seven twenty one का। Above that we might be able to see another 50 points going up, 23,770, तेईस सात सौ सत्तर, तेईस आठ सौ बत्तीस, twenty three eight thirty two और उसके बाद तेईस आठ सौ छियासी, twenty three eight eighty five, eight eighty six तक के अपसाइड के लेवल्स आ सकते हैं। और अगर वो भी पार हुआ तो तेईस नौ सौ चौबीस, नौ सौ पच्चीस जो कल का हाई है उसको भी टेस्ट करने के लिए हम जा सकते हैं। डाउन साइड की अगर बात करते हैं तो तेईस पाँच सौ इकतीस कल का लो है, twenty three five thirty one के नीचे अगर जाना स्टार्ट किया तो तेईस चार सौ पिचासी, twenty three four eighty five आ सकता है। Twenty three four eighty five के नीचे गए तो twenty three four forty seven, that is तेईस चार सौ सैंतालीस, और उसके नीचे आ सकता है तेईस चार सौ चार सौ तीन, that is twenty three four hundred four hundred three का लेवल। अब दोस्तों बात करेंगे BANKNIFTY की। देखिए आज थोड़ा फास्ट चलना पड़ेगा बिकॉज sensex के भी लेवल्स आज आपको देने हैं। BANKNIFTY की जब हम बात करते हैं तो देखिए जब तक हम fifty one five hundred thirty thirty one के ऊपर चलना स्टार्ट ना करें, बाय साइड के बारे में नहीं सोचेंगे। इक्यावन पाँच सौ तीस इकतीस यानी कि इक्यावन पाँच सौ तक का कोई भी बाउंस हो सकता है, एक सेल ऑन राइज की सिचुएशन हो सकता है। वैसे तो market is sell on bounce और Nifty bank, Nifty bank is also sell on bounce, but फिर भी fifty one five thirty, five thirty one के अगर ऊपर चलना स्टार्ट करते हैं तो यहाँ से हमको एक बार को, अ, लगभग लगभग 200 पॉइंट अपसाइड मिल सकता है फिफ्टी वन सेवन थर्टी सेवन के आसपास। और अगर वो पार किया तो फिफ्टी वन एट सिक्सटी सेवन, इक्यावन आठ सौ सड़सठ, यानी कि इक्यावन पाँच सौ इकतीस के ऊपर इक्यावन पाँच सौ इक्यावन सात सौ सैंतीस, इक्यावन आठ सौ सड़सठ, और अगर वो पार कर गया तो भाई एक बार को बावन हजार को टेस्ट करने के लिए हम जा सकते हैं। हाँ, 52,000 हमारे लिए, अब आप लोगों ने कई दिनों से देख रहे हो 52,000 कितना बड़ा रेजिस्टेंस बना हुआ है, हम 52,000 के ऊपर पार नहीं कर पा रहे हैं। On the down side my dear friends please remember, कल का लो है इक्यावन एक सौ पचास, अगर इक्यावन एक सौ पचास अगर नीचे के लिए कटता है, फिफ्टी वन वन फिफ्टी अगर नीचे के लिए कटा तो fifty one thousand ten, fifty.
51,012 तक का एक लेवल आ सकता है, इक्यावन हज़ार दस, इक्यावन हज़ार बारह तक का लेवल आ सकता है। और अगर वो भी कट गया तो वहां से पचास आठ सौ अट्ठाईस, पचास आठ सौ तीस, fifty thousand eight twenty eight, eight thirty के आसपास के लेवल दिखाई दे सकते हैं। एंड अगर 50,800, 830 वाला जो लेवल है ये कट गया ना, तो फिर पचास पाँच सौ तिहत्तर, पाँच सौ चौहत्तर, fifty thousand five seventy three, five seventy four तक के लेवल से एक बार को हमको देखने को हो सकते हैं प्राप्त। अब बात करेंगे nifty 50 की। देखिए, जब हम nifty 50 की बात करते हैं तो कल चौबीस सात सौ पचास के आसपास क्लोजिंग हुई है। Twenty four eight fifty seven, यहाँ से 100 पॉइंट से भी ऊपर, यहाँ पे जहाँ पे कल क्लोज हुई है उससे 100 पॉइंट से भी ऊपर की बात कर रहा हूँ। जब तक twenty four eight fifty, eight fifty seven के ऊपर नहीं चलते, बाय साइड के बारे में नहीं सोच रहे। क्लियर? Twenty four eight fifty seven के ऊपर अगर चलना स्टार्ट किया तो वहां से हमको एक लेवल आ सकता है चौबीस नौ सौ सत्रह का। ये याद रखिएगा कि चौबीस आठ सौ पचास, आठ सौ सत्तावन तक का कोई अगर बाउंस मिलता है ना तो एक सेल ऑफ आ सकता है, वहां से एक सेल आ सकता है। तो इसलिए क्लियर हमने ये रखा है चौबीस आठ सौ सत्तावन, twenty four eight fifty seven के ऊपर ही बाय साइड के बारे में सोचेंगे। Twenty four nine hundred seventeen के लिए, चौबीस नौ सौ सत्रह के लिए। चौबीस नौ सौ सत्रह अगर पार होता है तो चौबीस नौ सौ चौंसठ, twenty four nine sixty four, nine sixty five आ सकता है। और उसके बाद पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार सात, twenty five thousand seven तक का एक लेवल दिखने को मिल सकता है। अगर पच्चीस हज़ार सात क्रॉस कर लिया ना तो फिर तो भाई मज़े आ जाएंगे। पच्चीस हज़ार भी आजकल आपको पता है कि क्रॉस करना मुश्किल पड़ रहा है, जैसे bankNIFTY में बावन हज़ार क्रॉस करना मुश्किल पड़ रहा है। तो उसके बाद हमारा को लेवल आ सकता है twenty five thousand one hundred to twenty five thousand one hundred fourteen तक का अपसाइड का लेवल, एक शॉर्ट कवरिंग मूव दिख सकता है। But is it possible today? Let's see, because Sensex की एक्सपायरी और sensex की एक्सपायरी में आपको पता है कुछ भी किधर का भी तेजी से मूव आ सकता है। ऑन द डाउन साइड अगर कल का लो है twenty four seven twenty eight वो कट जाता है तो हम लोग चौबीस छः सौ पचपन, twenty four six double five की ओर जाता हुआ देख पाएंगे। उसके नीचे गए तो चौबीस छः सौ, छः सौ छः की तरफ भी जा सकते हैं। And below that we might be able to see twenty four five sixty nine, five seventy के आसपास के लेवल्स। याद रखिएगा कल सैटरडे को आपको दो रिजल्ट्स हैं इंपॉर्टेंट, बैंकिंग के दो रिजल्ट्स इंपॉर्टेंट हैं जिनका nifty पर भी बहुत स्ट्रॉन्ग रोल रहता है। वो है H D F C bank शहनशाह और दूसरा है कोटक बैंक। इन दोनों के नतीजे हैं शनिवार को। तो इन दोनों के नतीजों का असर शायद आज जो है ना, क्योंकि आइडिया तो है ही लोगों को कि कैसे आने हैं, होता है आइडिया लोगों को, आइडिया पहले होता है, तो लास्ट का एक डेढ़ घंटा जो है ना उसमें इनका नतीजों का असर पहले दिखना चाहिए, आज दिखना तो चाहिए। बाकी देखते हैं क्या होता है, हम तो लेवल टू लेवल ही काम करते हैं। अब बात कर लेते हैं sensex की। sensex की जिसकी है आज एक्सपायरी, और sensex की एक्सपायरी क्या कहती है दोस्तों, इक्यासी हजार पर क्लोजिंग हुई है, eighty one thousand six, eighty one thousand seven के आसपास की क्लोजिंग है। अब अगर बात करूं तो भाई अगर हम 81,000 के पुट राइटर की बात करें तो पुट राइटिंग है, 80,900 पर भी पुट राइटिंग है, पुट राइटिंग का है अस्सी नौ सौ और इक्यासी हजार। जब तक हम 80,900 के नीचे जाना स्टार्ट नहीं करते तब तक सेल के बारे में नहीं सोच रहे। और अगर हम कॉल राइटिंग की बात करें तो कॉल राइटिंग कहाँ है? 81,100 पर भी कॉल राइटिंग है, 81,100 पर, 81,200 पर कॉल राइटिंग है। बट हमने अगर 81,000 के ऊपर ओपन होते हैं या फिर 81,100, 105 के ऊपर चलना स्टार्ट करते हैं, इक्यासी, एक सौ चार, एक सौ पाँच के ऊपर चलना स्टार्ट किया, तो यहां से हमको इक्यासी दो सौ, दो सौ पैंतीस दिख सकता है, eighty one two hundred, two hundred thirty five दिख सकता है। पहली चीज तो ये नोट कर लीजिए। हाँ, और अगर हम 81,235 के ऊपर निकले, क्योंकि 81,100, 81,200 पे कॉल राइटिंग ज्यादा है, अगर इक्यासी दो सौ, दो सौ पैंतीस वाला लेवल निकाल दिया ना हमने एक बार, तो यहां से बहुत तेजी से एक बार को इक्यासी पांच सौ की ओर जा सकते हैं, 81,500 की ओर। मेरा लेवल आता है 81,513 का। इक्यासी पांच सौ तेरह टूटा, इक्यासी पांच सौ, पांच सौ तेरह पे बहुत स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग है, यहां पे रुक सकती है कहानी, यहां से एक बार को कहानी रुक सकती है। लेकिन अगर हमने 81,513 के ऊपर थोड़ी देर भी टिक गए या झटके में एक बार ऊपर को निकल गए, तो यानी कि ये समझ लीजिए 81,615, 616 तक के लेवल सीधे सीधे दिखते हैं। इक्यासी छह सौ, छह सौ पंद्रह। अब इक्यासी छह सौ पे कॉल राइटिंग है, इक्यासी पांच सौ पे कॉल राइटिंग है, जैसे मैंने आपको बताया। यहां से अगर ऊपर थोड़ी देर भी टिके ना, तो फिर हम इक्यासी आठ सौ को टेस्ट करने जाएंगे, 81,800 को। तो मेरा लेवल आता है 81,790, 791 का, 81,791 के लेवल को टेस्ट करने जा सकते हैं। और अगर 81,790, 791 टूट गया ना, फिर ये रुकेगा नहीं, फिर ये रुकेगा नहीं, फिर ये बयासी हजार, एट्टी टू थाउजेंड को टेस्ट करने के लिए आज ही जाएगा, आज ही 82,000 को टेस्ट करने के लिए जा सकता है, ये याद रखिएगा। अब डाउन साइड की बात कर लेते हैं। अप साइड की तो मैंने बात कर ली कि 81,100 के ऊपर ही हम लोग बाय 81, 105 के ऊपर, 4 के ऊपर ही बात करेंगे अप साइड की। डाउन साइड की बात कब करेंगे? 80,905 कल का लो है, और अब मैंने क्या बात की, 80,009 पर पुट राइटिंग है थोड़ी बहुत। अब अगर वो टूट जाता है, कल का लो टूटा 80,900, 905 टूटा, तो यहां से हमको एक बार को सेल का सिग्नल मिल जाएगा जो हमको लेके जा सकता है अस्सी सात सौ चौबीस, eighty thousand seven twenty four की ओर। और अगर वो भी टूट गया तो अस्सी पांच सौ पंद्रह, eighty thousand five hundred fifteen. And my dear friends, eighty five hundred fifteen टूटा, अगर टूटा तो अस्सी चार सौ, eighty thousand three ninety nine का मेरा लेवल आ रहा है अस्सी चार सौ के आसपास। और अगर वो भी टूट गया तो अस्सी एक सौ बीस, एक सौ इक्कीस, eighty thousand one twenty, one twenty one तक के लेवल से एक बार को sensex में हो सकते हैं हमको देखने को प्राप्त। अब मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि Sunday को एक webinar कर रहे हैं हम, सुबह 10 बजे से लेकर बारह सवा बारह बजे तक का वो webinar होगा। जिसको भी उसमें पार्टिसिपेट करना है, टॉपिक सुन लीजिए, option selling के ऊपर है।
किस तरह से हम ऑप्शन को सेल कर सकते हैं, हेजिंग कैसे कर सकते हैं, किस तरह से कम पैसों में ऑप्शन सेलिंग की जाती है, इन सभी टॉपिक्स को लेकर मैं आप लोगों से मिलने वाला हूँ। सुबह 10 बजे संडे वाले दिन webinar है। फीस बहुत नॉमिनल रखी है ताकि हर कोई आ सके, कोई ये ना कहे कि नहीं साहब फीस बहुत ज़्यादा है। 499, अब इससे कम कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये समझ लीजिए, चाहे ये फेस्टिव ऑफर समझ लीजिए, 499 रखा है, तो आप इसका लाभ जरूर लें। जिसको भी आना हो वो लिंक मेरे से मांग सकता है, पेमेंट लिंक मैं आपको भेज दूंगा, व्हाट्सएप आप कर लीजिएगा, 7834876736 नंबर है और आपको ये डिस्क्रिप्शन में और पिन मैसेज ऑफ द वीडियो में भी नंबर दिया गया है। याद रखिएगा, जो भी बातचीत हमारी इस वीडियो में हुई है वो सिर्फ और सिर्फ अकेडमिक पर्पसेस से हुई है, इसका बाय सेल की सलाह से कोई लेना देना नहीं है। बाय सेल की सलाह के लिए आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कीजिएगा बातचीत। एंड स्क्रीन पे मैंने 3 वीडियोस डाल रखे हैं जो कि काफ़ी कारगर हैं, काफ़ी आपको उससे technical support, technical help, technical learning मिल सकती है, तो वो भी जरूर देखिएगा। याद रखिएगा, अभी भी मार्केट सेल ऑन बाउंस है, तो बाय ऑन डिप्स वाली कहानी अभी नहीं है, सेल ऑन बाउंस की मार्केट है टेक्निकल्स पे, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अपनी पोजीशंस को जितना हो सके उतना हल्का रखना ही बेहतर है, ज़्यादा बड़ी पोजीशंस लेने की ज़रूरत नहीं है। और जैसे ही अगर आपकी कोई भी कॉल या पुट आज के दिन में sensex की एक्सपायरी में जैसे ही वो आउट ऑफ द मनी होती है, आपका ये समझ जाइएगा आपका एसएल हिट हो चुका है। 15 से 20 मिनट, 15-20 मिनट से ज़्यादा किसी भी एक ट्रेड में, पर्टिकुलर ट्रेड में मत बैठिएगा, सिर्फ और सिर्फ प्रीमियम मीटिंग मिलेगी और कुछ हाथ नहीं लगेगा। तो आज के लिए इतना काफ़ी है और मेरी तरफ से सबको है good luck for Sensex expiry. Bye bye.